Hello friends, good evening. मैं Deepak Sahu C G P S C HANDWRITTENNOTES के यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। चलिए, आप सभी का इंतज़ार की घड़ी समाप्त होती है। आज हम डे की बात करें तो छियालीसवां दिन का मॉडल आंसर देखने जा रहे हैं और मेगा टेस्ट की बात करें तो यह आपका आठवां मेगा टेस्ट है। तो चलिए, जिसमें जैसा आप लोगों से उम्मीद था उसके हिसाब से बहुत ही कम लोग मेगा टेस्ट में सम्मिलित हुए थे। चलिए, एक बात तो समझ में आ गई कि जिनका निःशुल्क में रजिस्ट्रेशन हुआ था शुरुआत में, वे छात्र नहीं लिख रहे हैं, इसीलिए रजिस्ट्रेशन शुल्क रखा गया था। यदि आप लिखना पढ़ना चाहते हैं तो निश्चित रूप से आप रजिस्ट्रेशन 99 का करा सकते हैं। तो जो 28 छात्र आज मेगा टेस्ट में शामिल हुए हैं उन सभी को पहले तो बहुत बहुत बधाई कि आपने अच्छा अंक भी लाए हैं दर्शन शास्त्र जैसे विषय में और काफ़ी अच्छा लिखे हैं। आज बात करेंगे, कल या परसों शायद कोई ग्रुप में एसएमएस किए थे, बताऊंगा कि आप किनका किनका पीडीएफ है उनको फॉलो कर सकते हैं, उनका मेंस आंसर राइटिंग चेक कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा लिखे हैं, नाम बताऊंगा आगे आप सभी को, उनको भी बहुत बहुत बधाई। देख लीजिए, जिनको अक्षर में सुधार करने की आवश्यकता है, आपको अक्षर में सुधार करना ही पड़ेगा। तो पहले आइए मॉडल आंसर देख लेते हैं, उसके बाद बीच-बीच में कुछ छात्रों का नाम जैसे कि आप सभी को पता है उसी के अनुसार अंक बताते जाएंगे। अंत में आपके टॉप थ्री छात्रों के नाम भी देखेंगे, ठीक है। आज हम जो मेगा टेस्ट हुआ था शनिवार को, उसमें दर्शन शास्त्र के ही प्रश्न शामिल थे, जिसमें टोटल अंक आपका 45 था, 45 अंक। जिनको भी मेंस का नोट्स चाहिए होगा वे इस नंबर से प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। कल रात को आप सभी के लिए सातवां पेपर का नोटिफिकेशन जारी किया गया था, अभी भी देख लीजिएगा, 2 घंटे हैं अभी, जिनको भी चाहिए होगा ले सकते हैं, ठीक है। चलिए, मेगा टेस्ट का पहला प्रश्न था, निष्काम कर्म क्या है, 30 शब्द में उल्लेख करना था। प्रश्न था, निष्काम कर्म क्या है, 30 शब्दों में उल्लेखित करना था। देख लीजिए, हिंदी मीडियम वाले, इंग्लिश मीडियम वाले आप ट्रांसलेट करके हमारे जितेंद्र सर से चेक करवा सकते हैं। वैसे इस बार तो कोई इंग्लिश मीडियम के छात्र सम्मिलित नहीं हुए थे मेगा टेस्ट में। चलिए, क्या है निष्काम कर्म, आइए देखते हैं। निष्काम कर्म से आशय कर्म को बिना अभिलाषा के करना।
गीता में मोक्ष प्राप्ति के तीन मार्ग बताए हैं, यह है ज्ञान, भक्ति और कर्म। कर्म को मोक्ष प्राप्ति का साधन मानते हुए निष्काम कर्म की अवधारणा दी गई है। ये आपका पहला प्रश्न तीस शब्दों में पूछा गया था निष्काम कर्म के बारे में। तो देखिए, निष्काम कर्म से आशय कर्म को बिना अभिलाषा के करना है। गीता में मोक्ष प्राप्ति के तीन मार्ग बताए हैं, ये हैं ज्ञान, भक्ति और कर्म। कर्म को मोक्ष प्राप्ति का साधन मानते हुए निष्काम कर्म की अवधारणा दी गई है। तो ये हुआ आपका निष्काम कर्म तीस शब्दों में पूछा गया था। देखिए, जो गीता में कर्म से संबंधित निर्देश दिए गए हैं वे आपका अलग प्रश्न है, आपको परिभाषा के रूप में बताना था निष्काम कर्म के बारे में। ये रहा आज का पहला प्रश्न का मॉडल आंसर। थोड़ा सा साउंड में आज दिक्कत हो सकती है, नवरात्रि का देखिए आज अंतिम दिन है तो विसर्जन के लिए जा रहे हैं तो थोड़ा साउंड प्रॉब्लम हो सकता है, ठीक है। चलिए आज का दूसरा प्रश्न है, नय क्या है। प्रश्न दूसरा है, नय क्या है, आपसे तीस शब्द में प्रश्न पूछा गया था। देखिए इसका मॉडल आंसर पहले भी जारी किया गया था, जो जैन दर्शन के अनुसार है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तीस शब्द के प्रश्न के लिए उचित आंसर भी देख लीजिए और इसको याद रखिएगा, ठीक है ना। ये आपका जैन दर्शन का अनेकांतवाद होता है, उसके अंतर्गत ही नय की परिभाषा दी जाती है, तो आप अनेकांतवाद को भी देख लीजिएगा, ठीक है। आइए देखते हैं नय क्या है तीस शब्द में। जैन दर्शन में आंशिक ज्ञान की अभिव्यक्ति को नय कहा गया है। जैन दर्शन में आंशिक ज्ञान की अभिव्यक्ति को नय कहा गया है। जैन मान्यता के अनुसार साधारण व्यक्ति वस्तु के सभी धर्मों को नहीं जान सकता, अतः उसका ज्ञान नय है। नय से आशय आंशिक, ठीक है, आंशिक ज्ञान है। केवल कैवल्य प्राप्त व्यक्ति ही वस्तु के सभी धर्मों को जान सकता है। ये आपका दूसरा प्रश्न था, नय क्या है, तीस शब्दों में आपसे पूछा गया था। तो जैन दर्शन में आंशिक ज्ञान की अभिव्यक्ति को नय कहा गया है। जैन मान्यता के अनुसार साधारण व्यक्ति वस्तु के सभी धर्मों को नहीं जान सकता, अतः उसका ज्ञान नय है। केवल कैवल्य प्राप्त व्यक्ति ही वस्तु के सभी धर्मों को जान सकता है। तो ये रहा आपका मेगा टेस्ट का दूसरा प्रश्न का मॉडल आंसर। फिर से बोल रहा हूँ, कुछ छात्र इस बार बहुत ही अच्छा MEMS ANSWER WRITING किए हैं।
आप लोग करते रहिए, जब भी वैकेंसी आएगी आप निश्चित रूप से प्रीलिम्स की तैयारी प्रारंभ कर दीजिएगा, अगर इस साल मेंस का एग्ज़ाम नहीं दे रहे होंगे तो, क्योंकि आपका प्रीलिम्स एग्ज़ाम भी सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण आपका प्रीलिम्स का एग्ज़ाम रहता है, क्योंकि सबसे पहले जब तक आपका प्रीलिम्स नहीं निकलता मेंस आप नहीं लिख सकते हैं, ठीक है। इसीलिए आपका शनिवार और रविवार को हम प्रीलिम्स को ध्यान में रखते हुए टेस्ट सीरीज लाते हैं, तो आप सभी सम्मिलित हुआ कीजिए। आप जितना भी जानते हैं फिर भी आप सम्मिलित होइए, क्योंकि वहाँ डिस्कस किया जाता है प्रश्न, भले ही आपके दस सेकंड का रहता है लेकिन पूरे के पूरे हम एक मिनट लेते हैं। देखिए, हमको टाइमिंग से कोई मतलब नहीं है, ना ही हमको टाइमिंग से कोई बेनिफिट मिलना है, ठीक है। ये मत सोचा कीजिए कि हम वीडियो को लंबा बनाते हैं तो हमको टाइमिंग से कुछ मिलना नहीं है। जितना हो सके हम अपने तरफ से एफर्ट करते हैं कि आपको समझ में आ जाए, ठीक है। तो देखते हैं बौद्ध दर्शन में अनात्मवाद क्या है। तीस शब्द में आपसे पूछा गया था। बौद्ध दर्शन में पुनर्जन्म का कर्म आत्मा को नए शरीर में प्रवेश करना नहीं है। बौद्ध दर्शन में पुनर्जन्म का कर्म आत्मा को नए शरीर में प्रवेश करना नहीं है, बल्कि पुनर्जन्म में विज्ञान का प्रवाह नए शरीर में होता है। आत्मा के अस्तित्व को स्वीकार न करने को ही बौद्ध दर्शन में अनात्मवादी कहा जाता है। ये आपका तीसरा प्रश्न में पूछा गया था, बौद्ध दर्शन में अनात्मवाद क्या है। एक बार और देख लीजिए, बौद्ध दर्शन में पुनर्जन्म का कर्म आत्मा को नए शरीर में प्रवेश करना नहीं है, बल्कि पुनर्जन्म में विज्ञान का प्रवाह नए शरीर में होता है। आत्मा के अस्तित्व को स्वीकार न करने को ही आत्म बौद्ध दर्शन में अनात्मवादी कहा जाता है। तो ये रहा आपका तीसरा प्रश्न का मॉडल आंसर। चलिए चौथा प्रश्न देखते हैं, उसके बाद कुछ छात्रों के अंक देख लेंगे। आप सभी को तीस शब्द के पांच प्रश्न दिए गए थे, मतलब दस अंक के। साठ शब्द के केवल एक ही प्रश्न आप लोगों को दिया गया था जो चार अंक था। सौ शब्द के दो प्रश्न दिए गए थे जो सोलह अंक था, और एक सौ पचहत्तर शब्द के केवल एक ही प्रश्न दिया गया था, वह आपका पंद्रह अंक था। इस तरह से आपका MEGA-TEST-08 केवल एक ही विषय था, दर्शन शास्त्र। केवल प्रारंभिक के चार या पांच टॉपिक थे। अगर मेंस का सिलेबस आप देखे होंगे तो, तो पैंतालीस अंक में आप कितना अर्जित किए हैं आगे कुछ मिनटों में देखेंगे, ठीक है। चलिए प्रश्न चौथा था, आत्मा की जागृत अवस्था क्या है, आपसे तीस शब्द में पूछा गया था, तो केवल आपको जागृत अवस्था के बारे में बताना था, ठीक है। तो आत्मा की जागृत अवस्था देखिए उत्तर, यह आत्मा द्वारा बाहरी जगत की अनुभव की अवस्था है। यहाँ आत्मा इंद्रियों के माध्यम से सांसारिक विषयों का भोग करती है। इस अवस्था की चेतना को वैश्वानर कहा गया है। यह रहा आपका आत्मा की जागृत अवस्था क्या है उसके बारे में। तो जागृत अवस्था क्या है एक बार और देखिए। यह आत्मा द्वारा बाहरी जगत के अनुभव की अवस्था है। यहाँ आत्मा इंद्रियों के माध्यम से सांसारिक विषयों का भोग करती है। इस अवस्था की चेतना को ही वैश्वानर कहा गया है। ये रहा आपका चौथा प्रश्न का मॉडल आंसर जो आपसे पूछा गया था तीस शब्द में। ठीक है, कल से हम पुनः भारत का इतिहास को सम्मिलित करेंगे और दर्शन शास्त्र विषय रहेगा। तीस शब्द के अनुसार ही आपको, शब्द सीमा के अनुसार ही आपको लिखना है। ठीक है, तो ये देखें हम प्रमुख चार प्रश्न के मॉडल आंसर एक और देखते हैं, उसके बाद कुछ छात्रों के प्राप्तांक देखेंगे। अष्टांग मार्ग का नाम बताइए। देखिए अष्टांग मार्ग आपसे तीस शब्दों में पूछा गया था, तो केवल कुछ छात्र ऐसे हैं जो अष्टांग नाम ही लिख दिए हैं। अगर आप नाम ही लिखते हैं तो केवल आठ दोने सोलह, केवल सोलह ही शब्द हो रहे थे, लेकिन आपसे पूछा गया था तीस शब्द में, तो कुछ ऐसे शब्द को भी आपको उसमें जोड़ना था जिससे कि वह तीस शब्द में कंप्लीट हो जाए। शब्द सीमा को भी ध्यान दिया कीजिए। ठीक है, आइए देखते हैं अष्टांग मार्ग, उसका नाम बताना था। उत्तर, बुद्ध ने दुखों से मुक्ति पाने के लिए आठ पदों का अष्टांगिक मार्ग बताया है। बुद्ध ने दुखों से मुक्ति पाने के लिए आठ पदों का अष्टांगिक मार्ग बताया है, जिसके अंतर्गत है सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, सम्यक वाक, सम्यक कर्म, सम्यक आजीव, सम्यक व्यायाम, सम्यक स्मृति और अंतिम में है आपका सम्यक समाज। तो आपको सम्यक दृष्टि के बारे में पता होना चाहिए क्या है। ठीक है, तो अगर आप पढ़े होंगे तो पता होगा सम्यक दृष्टि से आशय होता है अनित्य को नित्य समझना। इसी प्रकार से आपको संकल्प के भी बारे में जानकारी होनी चाहिए कि कार्य निर्माण प्राप्ति के संकल्प को प्रेरित करना, हमारा सभी कार्य निर्माण प्राप्ति के लिए ही होता है, ये संकल्प होनी चाहिए। इसी तरह से आपका सम्यक वाक है, जिसमें वाक के अर्थ आप जानते होंगे उचित बोलना होता है। ठीक है, सम्यक कर्म, तो आपको सही कर्म करना है।
इसी प्रकार से आपका जीविकोपार्जन के बारे में है, अच्छा मन बुद्धि के लिए आपको व्यायाम करने की बात की गई है, ठीक है। अंतिम में है सम्यक समाज के बारे में। तो समाज के लिए आपको आप देख लीजिएगा, अध्ययन किए हैं उस दौरान। तो ये रहा आपका मेगा टेस्ट का पांच प्रश्न जो आपसे पूछा गया था, तीस शब्दों में उसका मॉडल आंसर हो गया। आइए छठवां प्रश्न देखते हैं। उसको देखने से पहले कुछ छात्रों के प्राप्तांक देख लेते हैं, ठीक है। चलिए मैं नाम बताते जाता हूँ, अगर आप होंगे तो लाइव चैट में कमेंट कीजिएगा। सुरेश, सुरेश देखिए जो पीडीएफ में नाम लिखा हुआ था वही नाम हमको भी पता है, और पर्सनल नाम तो किसी का पता नहीं है, जो पीडीएफ में लिखा था वही नाम आपको बताते जा रहा हूँ। सुरेश, आप हैं जी, आपके प्राप्तांक अंक हैं थर्टी टू, टोटल अंक थे पैंतालीस। सतवंतिन मंडावी, आप हैं जी, होंगे तो लाइव चैट में कमेंट कीजिए यस करके। सतवंतिन मंडावी, आपके प्राप्तांक अंक हैं थर्टी थ्री, तैंतीस, किसमें पैंतालीस अंक टोटल अंक थे, जिसमें आपको प्राप्तांक अंक मिले हैं तैंतीस अंक। प्रगति बंजारे, आप हैं जी, होंगे तो लाइव चैट में कमेंट कीजिए यस करके। आपके प्राप्तांक अंक हैं थर्टी फोर, चौंतीस अंक। वैशाली कुरमालकर, आप हैं जी, वैशाली कुरमालकर, आपके प्राप्तांक अंक हैं चौंतीस। दीपिका, आप हैं जी, यदि होंगे तो आपके प्राप्तांक अंक हैं थर्टी वन, इकतीस। कुछ छात्रों के प्राप्तांक हुए और आगे और भी देखेंगे, लेकिन इतना याद जरूर रखिएगा, जो भी आपको फीडबैक में बताया गया है, अगर किसी को वर्णमाला में सुधार करने की आवश्यकता है तो आप जब तक वर्णमाला में सुधार नहीं करेंगे मात्रा में सुधार नहीं आएगी, और मात्रा में सुधार नहीं आएगी तो अक्षर भी नहीं सुधार पाएगा। तो सबसे पहले आपकी प्राथमिकता वर्णमाला को सुधारिए, ठीक है। चलिए छठवां प्रश्न देखते हैं, फिर कुछ छात्रों के अंक देखेंगे। ब्रह्म की विशेषता क्या है, आपसे पूछा गया था साठ शब्द में। ब्रह्म की विशेषता क्या है, साठ शब्दों में पूछा गया था। तो देखिए ब्रह्म की विशेषता इस तरह से डैश देते हैं तो भी ठीक है, नहीं देंगे तो भी ठीक है। पहला, अनेक उपनिषदों में ब्रह्म को अद्वैत सत्ता कहा गया है।
कठोपनिषद में उल्लेखित ब्रह्म के अतिरिक्त कुछ भी नहीं है। ये आपका ब्रह्म की पहली विशेषता। दूसरा है, ब्रह्म से ही जगत की उत्पत्ति होती है। दूसरा है, ब्रह्म से ही जगत की उत्पत्ति होती है और ब्रह्म में ही जगत समा जाता है। ब्रह्म पालन करता भी है और संहार करता भी है। ठीक है, ये आपका दूसरा विशेषता हुआ। तीसरा है, ब्रह्म से ही सारा जगत प्रकाशित होता है। ब्रह्म से ही सारा जगत प्रकाशित होता है। इसमें कुछ छात्रों ने पॉइंट देकर लिखे हैं परम ज्योति के रूप में, तो कोई दिक्कत नहीं है, सही लिखे हैं, साठ शब्दों में पूछा गया था। जिसके अंतर्गत सभी प्रकाशमान वस्तुएं होते हैं, जैसे आपके तारा है, चंद्रमा है, अग्नि है, ये सभी प्रकाश ब्रह्म से ही प्राप्त होते हैं। ये आपके परम ज्योति जो पॉइंट देकर लिखे हैं, सही लिखे हैं। चौथा है, उपनिषदों में ब्रह्म को आनंद स्वरूप और शाश्वत सुख देने वाला कहा गया है। जो पॉइंट दिए हैं दिए हैं आप लोग, ब्रह्म आनंदमय है, तो ठीक है, उसी का डिटेल है कि उपनिषदों में ब्रह्म को आनंद स्वरूप और शाश्वत सुख देने वाला कहा गया है। यह आपका वेद और उपनिषद से संबंधित प्रश्न थे, जिसमें आपकी ब्रह्म की विशेषताओं के बारे में पूछा गया था, जिसके अंतर्गत आप बिंदु पॉइंट देकर लिखे हैं अद्वैत सत्ता पहला, दूसरा लिखे थे सृष्टि की उत्पत्ति करता, तीसरा परम ज्योति और चौथा आनंद स्वरूप। ये रहे आपके मेगा टेस्ट के छठवां प्रश्न का मॉडल आंसर। सातवां प्रश्न पूछा गया था आपसे, धर्म दर्शन की मुख्य विशेषता क्या है, आपको बताना था। पूछा गया है आपसे सौ शब्द में, तो क्या है धर्म दर्शन की मुख्य विशेषता। इसको देखने से पहले चलिए वही प्रक्रिया, कुछ छात्रों के अंक देखते हैं, उसके बाद आगे की मॉडल आंसर देखेंगे, जिसमें बात करेंगे धर्म दर्शन की मुख्य विशेषता के बारे में। चलिए ना, पहले नाम लेते जाता हूँ, अगर होंगे तो लाइव चैट में बताइएगा और नहीं होंगे तो बाद में आप मॉडल आंसर देखेंगे, तब आप अपना अंक देख लीजिएगा। ठीक है, दिव्या सिंह होंगे तो लाइव कमेंट में बताइए यस करके। दिव्या सिंह, कदम कुमारी अगर होंगे तो लाइव चैट में बताइए। रेखा कुजूर आप भी होंगे तो लाइव चैट में बताइए। बबीता साहू अगर होंगे तब भी आप भी बताइए लाइव चैट में। बेला कुजूर, पिंकी मांकुर आप लोग हैं जी, बेला कुजूर हैं, पिंकी मांकुर जी हैं।
भुवनेश्वरी गोस्वामी, उज्जवल, इतने लोगों के प्राप्तांक देखते हैं, फिर आगे सातवां, आठवां और नौवां प्रश्न के बाद देखेंगे। उज्जवल, ये शायद नए छात्र हैं, पहली बार MEMS ANSWER WRITING किए हैं शायद, क्योंकि आठवां MEGA-TEST में पहली बार इनका नाम मेरे हिसाब से देखने को मिल रहा है। उज्जवल जी, आपके प्राप्तांक अंक हैं 45 में 14 अंक। चलिए कम से कम आप लिखने का प्रयास तो किए हैं। आप हमारे जो MEMS ANSWER WRITING के 5 बैच बना हुआ है, उनमें जितने भी ग्रुप में शामिल हैं उनसे आप कहीं आगे निकल चुके हैं। भले ही आप 28वें रैंक पर हैं, लेकिन 5 MEMS ANSWER WRITING group के जितने भी छात्र हैं उनसे कहीं ज़्यादा आप आगे निकल चुके हैं। लिखते रहिए, जब तक आप लगातार नहीं लिखेंगे तब तक आपको इसका आइडिया नहीं आएगा कि MEMS ANSWER WRITING कैसे लिखनी है। इसीलिए आपको सोमवार से लेकर शुक्रवार तक पहले छूट दी जाती थी कि आप उसके बारे में जितना जानते हैं उतना लिख सकते थे, लेकिन अब दर्शन शास्त्र और भारतीय इतिहास प्रारंभ होने के बाद आपकी शब्द सीमा तय कर दी गई है। ठीक है, तो लिखिए उज्जवल जी, निश्चित रूप से आगे आपका अंकों में बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी होगा और सुधार भी होगी। भुवनेश्वरी गोस्वामी जी, आपके प्राप्तांक अंक हैं 29। प्रीति भारती जी, आपके प्राप्तांक अंक हैं 34। आपको अक्षर में सुधार करने की बहुत आवश्यकता है। आप इस साल मेंस एग्ज़ाम देने वाले हैं, तो आप अक्षरों में सुधार कीजिए। एग्ज़ाम कब होगा अभी किसी को भी पता नहीं है, लेकिन तैयारी करते रहिए। ठीक है। पिंकी मांकुर, पिंकी मांकुर आपके प्राप्तांक अंक हैं 33। बेला कुजूर, आपके प्राप्तांक अंक भी हैं 33, दोनों का 33 33 है। कदम कुमारी, कदम कुमारी आपके प्राप्तांक अंक हैं 32। बबीता साहू, आपके प्राप्तांक अंक हैं 34। दिव्या सिंह, आपके प्राप्तांक अंक हैं 27। रेखा कुजूर, आपके प्राप्तांक अंक हैं 32। तो देखिए 45 में जो आपको अंक प्राप्त हुए हैं, एवरेज देखा जाए तो सभी छात्रों का अंक अच्छा आया है, क्योंकि 45 अंक में अगर आप 30 से ऊपर अर्जित किए हैं तो इस तरह से आपके अगर 200 का अंक लिया जाए तो 130, 140 इतने अंक बनेंगे। तो दर्शन शास्त्र जैसे विषय में इतना अंक लाना बहुत ही अच्छी बात है, आप काफ़ी आगे निकल चुके हैं। अगर दर्शन शास्त्र को इस तरह से लिखेंगे तो आप जीएस का, लैंग्वेज का और ऐसे वाले पार्ट में अधिक से अधिक अंक स्कोर कर सकते हैं। ठीक है, देखिए अभी उन एक विषय शामिल किए हैं दर्शन शास्त्र, क्योंकि यह आपका प्रीलिम्स का विषय नहीं है, केवल मेंस का ही है। प्रीलिम्स का नोटिफिकेशन 26 नवंबर को आता है, इसलिए हम इसको 26 नवंबर से पहले कंप्लीट कर देंगे।
देख लीजिएगा, जिनको भी सातवां पेपर का नोट्स चाहिए होगा ले लीजिएगा, वे भी आपके एग्ज़ाम के दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि वह भी आपको 200 शब्द 200 अंक आते हैं, तो 200 अंक में आपको अधिक से अधिक अंक लाना ये आपको दूसरा मकसद होना चाहिए। पहली प्राथमिकता सातवां पेपर को क्वालिफाई करने की होनी चाहिए। अगर आप मेंस का रिजल्ट देखते होंगे तो पहले से लेकर छठवें पेपर में अंक अच्छा आता है, जितने भी छात्र छात्राएं सम्मिलित होते हैं। सातवें पेपर में अंक या तो डाउन हो जाते हैं या किसी कारणवश क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं। तो छठवां और सातवां पेपर आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण भी है। इसके अलावा आपके लिए संघर्ष भी इसके लिए करनी पड़ेगी, क्योंकि ये दोनों विषय आपके पूर्णतः समझ के साथ ही साथ आपको याद करना भी पड़ेगा। ठीक है, तो छठवां और सातवां पेपर की भी तैयारी करते रहिए। देख लीजिएगा, जिनको भी नोट्स चाहिए होगा तो हमारा ही नोट्स नहीं, आप किसी भी कोचिंग संस्थान का या लेखक का अध्ययन कर सकते हैं, लेकिन इन दोनों पेपर को विशेष रूप से ध्यान दीजिएगा। चलिए बाकी छात्रों का नाम सातवां आठवां मॉडल आंसर देखने के बाद देखेंगे। प्रश्न सातवां था, धर्म दर्शन की मुख्य विशेषता का वर्णन कीजिए, सौ शब्दों में पूछा गया था। आइए देखते हैं। पहला, धर्म दर्शन की विषय वस्तु धर्म है। इसमें एक या एक से अधिक धर्मों का अध्ययन किया जाता है। ये आपका धर्म दर्शन की मुख्य विशेषता का पहला बिंदु कि धर्म दर्शन की विषय वस्तु धर्म है, इसमें एक या एक से अधिक धर्मों का अध्ययन किया जाता है। दूसरा है, धर्म दर्शन का विषय क्षेत्र अत्यंत व्यापक है। इसमें किसी भी धर्म के स्वरूप, उसकी मान्यताएं, विश्वास, आचरण, धार्मिक भाषा के साथ विभिन्न धर्मों में तुलना, जिसमें आपका समन्वय है, धार्मिक सद्भाव है, धर्मनिरपेक्षता है, ये सभी विषय आपके शामिल हैं। तो ये आपका दूसरा बिंदु धर्म दर्शन की मुख्य विशेषता के अंतर्गत। तीसरा देखिए, धर्म दर्शन में धार्मिक भाषाओं के वास्तविक अर्थ को जानने व विश्लेषण करने की प्रयास होती है, जिसमें आप लोग बिंदु दिए थे, धर्म दर्शन धार्मिक भाषा का विश्लेषण करता है। तो देखिए, धर्म दर्शन में धार्मिक भाषाओं के वास्तविक अर्थ को जानने व विश्लेषण करने की प्रयास होती है। चौथी विशेषता है, धार्मिक विश्वासों का समीक्षात्मक मूल्यांकन करता है। कैसे करता है धार्मिक विश्वासों का समीक्षात्मक मूल्यांकन? तो इसी में उल्लेखित किया गया है कि आखिर ईश्वर क्या है, क्या ईश्वर का अस्तित्व है, यदि अस्तित्व है तो क्या उसका प्रमाण है? इन सभी प्रश्नों पर विचार आपके धार्मिक विश्वासों का समीक्षात्मक मूल्यांकन में किया जाता है, जो आपके धर्म दर्शन धर्म दर्शन की चौथी विशेषता है। पांचवा देखिए, धर्म दर्शन में विभिन्न धर्मों में ईश्वर, आत्मा, परलोक, दृष्टि, विश्व, शुभ अशुभ आदि की भिन्न भिन्न अवधारणाएँ हैं। धर्म दर्शन में इसका व्यापक विश्लेषण किया जाता है, जिसमें आप लोग बिंदु दिए हैं कि धार्मिक अवधारणाओं का स्पष्टीकरण करना। तो ये आपके पांचवी विशेषता हुई कि धर्म दर्शन में किस तरह से जो अवधारणाएँ हैं उनका स्पष्टीकरण किया जाता है। छठवीं विशेषता है धार्मिक दर्शन मूलभूत प्रश्नों पर विचार करता है। मूलभूत प्रश्नों में क्या है, जैसे एग्जाम्पल दिया गया है आपको, धर्म का स्वरूप है, धार्मिक विश्वासों का आधार है, धार्मिक मान्यताओं की सभ्यता है। ये सभी आपके धार्मिक मूलभूत प्रश्नों के अंतर्गत आते हैं। चलिए MEGA-TEST का आठवां प्रश्न है, चार्वाक दर्शन के अनुसार सुखवाद क्या है? आपसे पूछा गया था, चार्वाक दर्शन के अनुसार सुखवाद क्या है? तो देखिए दर्शन शास्त्र में अलग-अलग दर्शन में विभाजित किया गया है, जिसके अंतर्गत जैन है, बौद्ध है, आज आप लोगों को प्रश्न में दिया गया था, वेद और उपनिषद थे से संबंधित प्रश्न दिया गया था, अद्वैत वेदांत थे, गीता दर्शन थे। आपको चार्वाक दर्शन के इनके अनुसार सुखवाद क्या है इसके बारे में पूछा गया था। तो आइए बात करते हैं सौ शब्द में। भारतीय समाज में चार पुरुषार्थों का उल्लेख है, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष। चार्वाक के अनुसार इनमें से केवल दो पुरुषार्थ ही स्वीकार हैं, काम और मोक्ष। काम से आशय कामनाओं की पूर्ति है और अर्थ का आशय केवल साधन मात्र है। चार्वाक ने अपनी इच्छाओं की पूर्ति को सर्वाधिक महत्व दिया है। चार्वाक के अनुसार मनुष्य का मूल स्वभाव है सुख प्राप्ति के लिए प्रयास करना। हमें दुखों से बचते हुए सुख प्राप्त करते रहना चाहिए। साथ ही उन्होंने यह भी कहा है कि बड़े सुख की प्राप्ति के लिए छोटे-छोटे दुखों को स्वीकार करना चाहिए।
चार्वाक ने वर्तमान के सुख और भौतिक सुख को अधिक महत्व दिया है। उसने निश्चित रूप, निश्चित सुख को भी अधिक महत्व दिया है। उसके अनुसार अनिश्चित सुख की लालसा में निश्चित सुख को त्यागना आपकी मूर्खता है। एक बार और देखिए, महत्वपूर्ण प्रश्न है। चार्वाक दर्शन के अंतर्गत आपको सुखवाद के बारे में पूछा गया था। भारतीय समाज में चार पुरुषार्थों का उल्लेख है, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष। चार्वाक के अनुसार इनमें से केवल दो पुरुषार्थ ही स्वीकार हैं, काम और मोक्ष। काम से आशय कामनाओं की पूर्ति और अर्थ का आशय केवल साधन मात्र है। अब यहाँ यह मत सोचिएगा काम और मोक्ष के बारे में अर्थ कहाँ से आ गया, आपको काम और अर्थ के उल्लेख किए गए हैं। चार्वाक ने अपनी इच्छाओं की पूर्ति को सर्वाधिक महत्व दिया है। चार्वाक के अनुसार मनुष्य का मूल स्वभाव है सुख प्राप्ति के लिए प्रयास करना। हमें दुखों से बचते हुए सुख प्राप्त करते रहना चाहिए। साथ ही उन्होंने यह भी कहा है कि बड़े सुख की प्राप्ति के लिए छोटे-छोटे दुखों को स्वीकार करना चाहिए। चार्वाक ने वर्तमान के सुख और भौतिक सुख को अधिक महत्व दिया है। उसने निश्चित सुख को भी अधिक महत्व दिया है। उसके अनुसार अनिश्चित सुख की लालसा में निश्चित सुख को त्यागना मूर्खता है। ये रहा आपका आठवां प्रश्न का मॉडल आंसर जो पूछा गया था सौ शब्द में। तो सौ शब्द के आपके दो प्रश्न थे, टोटल अंक हुए थे आपके सोलह। आइए कुछ छात्रों के अंक देखते हैं। जैमिनी चंद्रवंशी, आप मॉडल आंसर देख रहे हैं जी? अगर देख रहे होंगे तो लाइव चैट में बताइए। अंजलि कुशवाहा, आपके प्राप्तांक अंक हैं छत्तीस। जैमिनी चंद्रवंशी, आपके प्राप्तांक अंक हैं चौंतीस। मेडुल राजकुमारी, आपके प्राप्तांक अंक हैं सैंतीस। सतवंदिन मंडावी, आपका अंक देख चुके हैं, आपके प्राप्तांक अंक तैंतीस है। मधु नेताम, आपके प्राप्तांक अंक हैं चौंतीस। ज्योति सिंह, ज्योति सिंह आपके प्राप्तांक अंक हैं अड़तीस। आप देख रहे हैं जी मॉडल आंसर ज्योति सिंह देख रहे होंगे तो आपके प्राप्तांक अंक अड़तीस है। नम्रता साहू, आपके प्राप्तांक अंक हैं इकतीस, थर्टी वन। महिमा वर्मा, आपके प्राप्तांक अंक हैं थर्टी सेवन, सैंतीस। आप देख रहे हैं जी मॉडल आंसर।
लक्ष्मी मांझी, आपके प्राप्तांक अंक हैं थर्टी थ्री, तैंतीस। रोशन टोप्पो, आप देख रहे हैं जी रोशन टोप्पो, आपके प्राप्तांक अंक हैं छत्तीस। थोड़ा सा आप अक्षर में और सुधार कीजिएगा, आप और भी अधिक अंक अर्जित कर सकते थे। ठीक है, अक्षर में कटौती हुई है अंक में। सुभाषिनी सिंह, सुभाषिनी सिंह ठाकुर, आपके प्राप्तांक अंक हैं थर्टी सिक्स, छत्तीस। ओम प्रभा साहू, आपके प्राप्तांक अंक हैं थर्टी थ्री, आपको भी अक्षर में सुधार करने की आवश्यकता है, लगातार लिखते रहेंगे तो अक्षर में सुधार हो जाएगा। गरिमा साहू, आपके प्राप्तांक अंक हैं इक्कीस। खुशी, आपके प्राप्तांक अंक हैं चौंतीस। अरविंद बंजारे, आपके प्राप्तांक अंक हैं थर्टी फाइव, आप भी अच्छा प्रयास किए हैं, पैंतालीस में थर्टी फाइव अंक आपको मिले हैं। कुछ छात्र के और बचे हैं, इस प्रश्न के मॉडल आंसर के बाद देखेंगे। उसके बाद अंत में टॉप थ्री छात्रों के नाम देखेंगे, उसके बाद बताएंगे कि आप किनका किनका मॉडल आंसर मतलब पीडीएफ जमा किए हैं, उसको आप चेक करके अपना मिलान कर सकते हैं। चलिए, MEGA-TEST का नौवां प्रश्न था, अशुभ की समस्या का विस्तृत वर्णन कीजिए। 175 शब्दों में पूछा गया था। आइए देखते हैं अशुभ की समस्या का विस्तृत वर्णन। नैतिक प्रत्यय के रूप में नीति शास्त्र में शुभ और अशुभ शास्त्र की अवधारणा दी गई है। शुभ शब्द का अंग्रेजी पर्याय गुड है। वह जो किसी लक्ष्य प्राप्ति में सहायक हो उसे शुभ कहा गया है, जबकि इसके विपरीत जो लक्ष्य प्राप्ति में बाधक हो उसे अशुभ कहा गया है। इस तरह से आपके जो शुभ और अशुभ हैं आपके सापेक्ष अवधारणा है। ठीक है, एक बार और देखिए, नैतिक प्रत्यय के रूप में नीति शास्त्र में शुभ और अशुभ की अवधारणा दी गई है। शुभ शब्द का अंग्रेजी पर्याय गुड है। गुड जानते होंगे, वह जो किसी लक्ष्य प्राप्ति में सहायक हो वह शुभ कहा गया है, जबकि इसके विपरीत लक्ष्य प्राप्ति में यदि बाधक हो तो उसे अशुभ कहा गया है। इस तरह से शुभ और अशुभ आपके सापेक्ष अवधारणाएं हैं।
एग्जाम्पल देखिए, आपको बताया गया है कि कोई एक चीज जो एक व्यक्ति के लिए शुभ हो वह दूसरे के लिए अशुभ हो सकती है, या कोई एक ही चीज अलग-अलग परिस्थितियों में एक व्यक्ति के लिए शुभ या अशुभ हो सकती है। आपको एग्जाम्पल में बताया गया था, आपको केवल एक ही एग्जाम्पल लिखना था। जैसे कि कोई एक व्यक्ति है जो रोगी व्यक्ति है, तो दवा जब ले रहा है तो उसके लिए शुभ है, लेकिन वही दवा जो स्वस्थ व्यक्ति है उसके लिए अशुभ भी हो सकती है। तो इसके लिए दो परिस्थितियाँ तो उत्पन्न होगी ही कि आप कुछ समय बाद ठीक हो जाएँगे तो वही दवाएँ आपके लिए शुभ भी हो जाएगी और अशुभ दोनों ये परिस्था-, परिस्थितियाँ निर्मित होती है। नीति शास्त्र में कुछ गुणों को शुभ की श्रेणी में रखा गया है और कुछ को अशुभ, जैसे प्रेम, दया, क्षमा आदि को शुभ माना गया है, जबकि दुख है, लोभ है, घृणा है आदि को अशुभ माना गया है। ठीक है, इसके अंतर्गत देखिए आपको एग्जाम्पल और दिया गया है जो नोट्स में है, जो आप नोट्स परचेस किए हैं उसमें, कि देखिए सामान्य जो परिस्थितियाँ होती हैं, जो संगीत है जब आप अकेले सुन रहे हैं तो आपके लिए हो सकता है कि शुभ हो, किंतु वही कोई रोगी व्यक्ति है जो अपने बीमारी से परेशान है, अगर वही संगीत आप उनके सामने प्रस्तुत करेंगे तो हो सकता है वह उनके लिए अशुभ हो। तो देखिए स्थितियाँ परिस्थितियाँ एक के लिए शुभ हो रही है, दूसरे के लिए अशुभ, तो उस समय के जो संकट है उसके बारे में उल्लेखित किया गया है अशुभ की समस्या में। अगर सारांश इसका समझा जाए तो वही है कि कोई एक चीज़ एक व्यक्ति के लिए शुभ हो तो वह दूसरे के लिए अशुभ हो सकती है, या कोई एक ही चीज़ अलग-अलग परिस्थितियों में एक व्यक्ति के लिए शुभ और अशुभ दोनों हो सकता है। ये अशुभ की समस्या का सारांश है। नीति शास्त्र में शुभ को अपनाने और अशुभ को त्यागने पर जोर देता है। दर्शन शास्त्र में अशुभ की समस्या को अनेक दार्शनिकों ने ईश्वर के अस्तित्व के विरुद्ध तर्क के रूप में प्रयोग किया है, जबकि दर्शन शास्त्र में अशुभ से अभिप्राय ऐसे दुख हैं जो मनुष्य को शारीरिक या मानसिक रूप में प्राप्त होते हैं। इसलिए दर्शन शास्त्र दुख की सत्यता को स्वीकार करता है।
175 शब्दों में आपसे पूछा गया था। तो दर्शन शास्त्र में अशुभ को दो वर्गों में विभाजित किया गया है। पहला है प्राकृतिक अशुभ, दूसरा है नैतिक अशुभ। तो प्राकृतिक अशुभ विभिन्न प्राकृतिक आपदाओं से उत्पन्न शारीरिक मानसिक दुख को इसमें शामिल किया गया है। ऐसे दुखों की उत्पत्ति में मानव का योगदान नहीं है। जो प्राकृतिक रूप से दुख आती है, संकट आती है, उसमें मानव का कोई योगदान नहीं होता है। दूसरा है नैतिक अशुभ। ऐसे अशुभ की उत्पत्ति मानवीय प्रवृत्ति से होती है। इसके अंतर्गत क्रोध, ईर्ष्या, स्वार्थ, दुराचार, क्रूरता आदि शामिल हैं। तो ये रहा आपके दर्शन शास्त्र में अशुभ को दो वर्गों में विभाजित किया गया है उसके बारे में। तो इस तरह से हुए मेगा टेस्ट का मॉडल आंसर कंप्लीट होता है। आइए हम उन छात्रों के बारे में देखते हैं जो टॉप थ्री में अपना अंक अर्जित किए हैं। इसके अलावा देख लीजिएगा जिनको भी नोट्स चाहिए होगा सातों पेपर का आज आप ले सकते हैं। आपके पास पूरे के पूरे तीन घंटे का समय है, ठीक है। देखिए सभी के अंक हम देखे हैं पहले से लेकर अट्ठाईस छात्रों तक के। हम अब उन छात्रों के नाम देखने जा रहे हैं जिन्होंने MEGA-TEST-08 में टॉप थ्री में अपना नाम बनाए हैं। तो चलिए तैयार हो जाइए आठवां मेगा टेस्ट टॉपर के नाम जानने के लिए। पहले स्थान पर हैं, आप इनका मॉडल आंसर के रूप में पीडीएफ चेक कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा लिखे हैं, अक्षर भी इनका स्वच्छ है। इसके अलावा तथ्य को भी शामिल किए हैं और शब्द सीमा के अनुसार लिखे हैं। प्रथम स्थान पर हैं ज्योति सिंह। आप देख रहे हैं जी, देख रहे होंगे तो लाइव चैट में बताइए। प्रथम स्थान पर हैं ज्योति सिंह। आपके प्राप्तांक अंक हैं थर्टी एट, टोटल अंक थे पैंतालीस, आपने पैंतालीस अंक में अड़तीस अंक प्राप्तांक प्राप्त कर प्रथम स्थान अर्जित किए हैं। द्वितीय स्थान पर हैं दो छात्राएं, महिमा वर्मा जी, आप देख रहे हैं मॉडल आंसर, मेडुल राजकुमारी, क्या आप भी मॉडल आंसर देख रहे हैं? रिजल्ट देखिए, आप दोनों सेकंड स्थान पर हैं, मेडुल राजकुमारी और महिमा वर्मा। आप दोनों ने द्वितीय स्थान अर्जित किए हैं। आप सभी दोनों, महिमा वर्मा और मेडल राजकुमारी, आप दोनों ने 45 में सैंतीस अंक अर्जित किए हैं।
तृतीय स्थान पर तीन तीन हैं, एक छात्र है, दो छात्राएँ हैं, जिसके अंतर्गत रोशन टोप्पो जी। आपको पहले ही भी बताया हूँ कि अक्षर में थोड़ा सा और सुधार हो सकती है। अगर आप देख रहे होंगे तो आपको बहुत बहुत बधाई कि कम से कम टॉप थ्री में किसी एक लड़के का नाम बहुत दिनों बाद आया है। आठवां मेगा टेस्ट में एक या दो दो ही मेगा टेस्ट में नाम आए थे। चलिए आप आगे बढ़िए, निश्चित रूप से आप अगले टेस्ट में उम्मीद करता हूँ आप पहला या दूसरा स्थान अर्जित करेंगे। इसके अलावा एक अरविंद बंजारे जी हैं, आपने भी काफ़ी अच्छा लिखे हैं। कोशिश कीजिएगा अगली मेगा टेस्ट में आप टॉप थ्री में अपना नाम लाएँ और टॉप थ्री में अपना स्थान अर्जित करें। चलिए तृतीय स्थान में तीन हैं, एक रोशन टोप्पो जी हैं, सुभाषिनी सिंह ठाकुर जी हैं और एक अंजलि कुशवाहा जी हैं। अगर आप तीनों देख रहे होंगे तो आपके तृतीय स्थान हैं, आप तीनों 45 अंक में 36 अंक अर्जित किए हैं। देखिए हमारे MEMS-ANSWER WRITING में कुछ ऐसे भी मैम हैं जिनकी शादी हो चुकी है। देखिए जब वे समय निकालकर MEMS-ANSWER WRITING कर सकते हैं तो हमारे पहले बैच से लेकर पहले बैच फाइव तक काफ़ी बैचलर स्टूडेंट हैं। जब हाउस वाइफ मैम हैं वे लोग भी लिख सकते हैं, टॉप थ्री में अपना स्थान बना सकते हैं। तो आप लोग भी प्रयास कीजिए, जब तक लिखने का प्रयास नहीं करेंगे सीख नहीं पाएँगे। कुछ छात्र ऐसे हैं दर्शन शास्त्र विषय है करके मेगा टेस्ट से ही बाहर हो चुके हैं, लिखने का प्रयास ही नहीं कर रहे हैं। ठीक है, आपके पास कंटेंट नहीं है तो किसी कोचिंग संस्थान का ले लीजिए, हम भी आपको प्रोवाइड कर रहे हैं नोट्स, आप यहाँ से भी परचेस कर सकते हैं। ठीक है, आपसे दर्शन शास्त्र विषय नहीं बन रहे हैं, आप लोग कमेंट किए थे कि प्रीलिम्स में जो विषय हैं उनको शामिल किया जाए, तो भारतीय इतिहास को आपके लिए शामिल किए हैं। तो कल से उम्मीद करता हूँ अधिक से अधिक पीडीएफ जमा होगा, क्योंकि आपके भारतीय इतिहास भी शामिल किए गए हैं। कल से आपके शब्द सीमा के अनुसार प्रश्न रहेंगे, केवल छः प्रश्न दिया जाएगा, तीन प्रश्न आपके दर्शन शास्त्र के रहेंगे, तीन प्रश्न भारतीय इतिहास से संबंधित रहेंगे। अगले मेगा टेस्ट में हम कंबाइन लेंगे, भारतीय इतिहास के प्रश्न रहेंगे और दर्शन शास्त्र, ये दोनों विषय के प्रश्न आपको नौवें मेगा टेस्ट में अगले शनिवार को देखने को मिलेगा। तो आप छह छात्र छात्राओं को हमारे CGPSC HANDWRITTENNOTES परिवार की तरफ से बहुत बहुत बधाई एवं शुभकामनाएँ कि आप जो छह छात्र हैं प्रथम तीन स्थान पर अर्जित किए हैं। इसके अलावा जो तीस अंक से भी अधिक अंक अर्जित किए हैं उनको भी बहुत बहुत बधाई कि आपने दर्शन शास्त्र जैसे विषय में तीस अंक से अधिक अंक अर्जित किए हैं। टोटल अंक थे पैंतालीस।
इसी तरह से लिखते रहिए। दर्शन शास्त्र विषय में भी आप अधिक से अधिक अंक अर्जित कर सकते हैं। इस तरह से आप लिखेंगे तो छठवां पेपर भी आपके लिए आसान हो जाएगा, क्योंकि उसमें का एक पार्ट छत्तीसगढ़ का सामाजिक परिदृश्य है। अगर दर्शन शास्त्र आपका मजबूत हो जाता है तो आप दोनों में से पचहत्तर पचहत्तर डेढ़ सौ में अधिक से अधिक अंक अर्जित कर सकते हैं। इस तरह से आप सातों पेपर में भी ध्यान दे सकते हैं। जिनको भी नोट्स चाहिए होगा आप इस नंबर पर प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा आपके व्हाट्सएप ग्रुप में भी भेजा गया था। तो चलिए मिलते हैं फिर कल एक नई सुबह और नए प्रश्नों के साथ। आज के लिए विदा दीजिए। धन्यवाद। शुभ रात्रि।